नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं अनुराधा आज के इस सत्र में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वो हमारे और हमारी प्रकृति दोनों के लिए ही आवश्यक है। आज का हमारा अध्याय है पर्यावरण के मुद्दे। आप लोग अक्सर न्यूज़ में सुनते होंगे कि किस तरह से जनसंख्या बढ़ती जा रही है। बढ़ती जनसंख्या के साथ ही बढ़ रहे हैं संसाधनों की मांग और इसलिए जनसंख्या बढ़ने के परिणाम संसाधनों को मिल रहे हैं, उन पर दबाव पड़ रहा है। आपने देखा ही होगा कि बढ़ती जनसंख्या के साथ ही शहरीकरण को भी बढ़ावा मिल रहा है। आज हर कोई अच्छे से अच्छे कपड़े पहनना चाहता है, बड़ा घर चाहता है, अपनी गाड़ी, वाहन चाहता है। आजकल ज़्यादातर घरों में एसी होते हैं, रेफ्रिजरेटर होते हैं, जो कि सामान्य ज़रूरत भी है, जिसे हम गलत भी नहीं कह सकते, लेकिन इसका बुरा परिणाम हमारे वातावरण पर पड़ रहा है। और जब हमारा वातावरण ही स्वस्थ नहीं रहेगा तो हम भी स्वस्थ नहीं रह पाएंगे। हमें जीवित रहने के लिए अपने वातावरण और संसाधनों दोनों की ही ज़रूरत है, तो हमें ही इनकी रक्षा भी करनी होगी। हम विकास को नहीं रोक सकते, पर हमें आज भी आवश्यकता है कि विकास की प्रक्रिया को बिना रोके अपने महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों को खराब होने यानी निम्नीकरण होने और इनके अवक्षय को रोकें और इसे प्रदूषित होने से बचाएं। ज़रा इन चित्रों पर नज़र डालते हैं। क्या आप समझ पा रहे हैं कि ये चित्र क्या दर्शा रहे हैं? जी हाँ, ये चित्र भिन्न-भिन्न प्रकार के प्रदूषण को दिखा रहे हैं। आपने कई बार सुना होगा कि वायु प्रदूषण बढ़ रहा है या गंगा का जल दूषित हो रहा है। इसके अलावा भी आपने प्रदूषण के बारे में कई बार सुना होगा। आइए जानते हैं कि प्रदूषण क्या है, इसके कितने प्रकार हैं और इसे कैसे परिभाषित करते हैं। प्रदूषण वायु, भूमि, जल या मृदा के भौतिक, रासायनिक या जैविक अभिलक्षणों में अवांछनीय परिवर्तन होना प्रदूषण या पॉल्यूशन कहलाता है। मतलब जो उनका प्राकृतिक रूप है उसमें ऐसे बदलाव होना जो कि अप्रिय या अनएक्सेप्टेबल हो। जैसे वायु में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन आदि गैसों का एक स्थिर अनुपात होता है। जब यह अनुपात बिगड़ जाए तब वायु प्रदूषित कहलाती है।
अवांछनीय परिवर्तन उत्पन्न करने वाले कारकों को प्रदूषक या पॉल्यूटेंट कहते हैं। आधुनिक युग में वैसे तो मानव जनित सभी औद्योगिक पदार्थ प्रदूषक का कार्य करते हैं, लेकिन रोजमर्रा उपयोग में आने वाले अनेकों पदार्थ विभिन्न प्राकृतिक चक्रों तथा प्रक्रियाओं के माध्यम से फिर दोबारा उपयोगी रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। लेकिन अनेकों ऐसे पदार्थों का भी आविष्कार हो गया है जिन पर प्राकृतिक विघटकों अथवा चक्रों का प्रभाव नहीं होता है तथा ये पदार्थ उपयोग के पश्चात गंभीर समस्या उत्पन्न करते हैं। पदार्थों के इसी गुण के आधार पर प्रदूषक दो श्रेणी में बांटे जाते हैं। पहला, जैव विघटनात्मक या जैव निम्नीकरण प्रदूषक और बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट। मानव सहित अनेकों जंतुओं के उत्सर्जित पदार्थ तथा फल, सब्जियों और खाद्य पदार्थों आदि का घरेलू कचरा। दूसरा, अजैव विघटनात्मक या अजैव निम्नीकरणशील प्रदूषक या नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट, जैसे एल्यूमीनियम तथा टिन के कैंस, मरकरी के लवण, डीडीटी, बीएचसी, एल्ड्रीन आदि अनेक जहरीले पदार्थ इस श्रेणी में शामिल हैं। पर्यावरण के प्रदूषण को नियंत्रित तथा इसकी संरक्षा करने एवं हमारे पर्यावरण की गुणवत्ता सुधारने के लिए भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षा अधिनियम पारित किया गया। पर्यावरण संरक्षा अधिनियम संसद द्वारा 23 मई 1986 को पारित किया गया और 19 नवंबर 1986 को लागू हुआ। इसमें चार अध्याय तथा 26 धाराएँ हैं, जिसका बहुत विस्तार हमारे पाठ्यक्रम में नहीं है। इसे पारित करने का मुख्य उद्देश्य संयुक्त राष्ट्र द्वारा पर्यावरण संरक्षण की दिशा में किए गए प्रयासों को भारत में विधि यानी कानून बनाकर लागू करना है। इस अध्याय में हम प्रदूषक, प्रदूषण के भिन्न-भिन्न प्रकार और इसको रोकने के उपायों के बारे में जानेंगे। इस चित्र को ध्यान से देखिए। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम किस विषय पर अध्ययन करने जा रहे हैं। आज हम वायु प्रदूषण तथा इसको रोकने के उपायों के बारे में अध्ययन करेंगे। हम भली भांति जानते हैं कि वायु हमारे लिए कितनी आवश्यक है। बिना इसके हम जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते। श्वसन के लिए हम वायु पर निर्भर हैं।
हम सभी जानते हैं कि ताज़ी हवा स्वस्थ जीवन का बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है। हमें ये सोचने की ज़रूरत है, तब क्या होगा जब पूरे वातावरण की वायु गंदी हो जाएगी। जब शुद्ध ताज़ी हवा धूल, धुआँ, विषैली गैसों, मोटर वाहनों, मिलों और कारखानों आदि के कारण प्रदूषित होती है तो उसे वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण के प्रभाव जैसे स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ, आर्थिक नुकसान, ग्लोबल वार्मिंग, अम्लीय वर्षा, सुपोषण, वन्य जीवन पर प्रभाव, ओजोन परत का क्षरण के बारे में हम कई बार सुन चुके हैं। वायु प्रदूषण वर्तमान समय में पूरे विश्व में विशेष रूप से औद्योगिकीकरण के कारण बड़े शहरों में सबसे बड़ी समस्या है। पर्यावरण में धुआँ, धुंध, विविध ठोस पदार्थों आदि का रिसाव शहर के वातावरण को संकेंद्रित करता है, जिसके कारण लोगों को स्वास्थ्य संबंधी खतरनाक बीमारी हो जाती हैं। वायु प्रदूषण के कारण मौतें और श्वास रोग होते हैं। दिसंबर 2018 में द लांसेट की एक रिपोर्ट के मुताबिक सन 2017 में एक दशमलव दो चार मिलियन लोगों की मृत्यु वायु प्रदूषण के कारण हुई। वायु प्रदूषण के कारण समताप मंडल से हुए ओजोन रिक्तीकरण यानी ओजोन डिप्लीशन को बहुत पहले से मानव स्वास्थ्य के पारिस्थितिकी तंत्र के लिए खतरे के रूप में पहचाना गया है। हम लोग दैनिक आधार पर बहुत सा गंदा कचरा फैलाते हैं, विशेष रूप से बड़े शहरों में, जो बहुत बड़े स्तर पर शहर के वातावरण को प्रदूषित करने में अपना योगदान देता है। मोटरसाइकिल यानी बाइक, औद्योगिक प्रक्रिया, कचरे को जलाना आदि के द्वारा निकलने वाला धुआँ और प्रदूषित गैसें वायु प्रदूषण में अपना योगदान देती हैं। वायु प्रदूषण हानिकारक तरल बूंदों, ठोस पदार्थों और विषाक्त गैसों जैसे हेलोजनेट और गैर हेलोजनेट हाइड्रोकार्बन्स, नाइट्रोजन और सल्फर गैसें, अकार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक और कार्बनिक अम्ल, बैक्टीरिया, वायरस, कीटनाशक आदि का मिश्रण है, जो सामान्यतः ताज़ी हवा में नहीं पाए जाते और पेड़ पौधों और पशुओं के जीवन के लिए बहुत खतरनाक हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसें जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए सहायक हैं, को हाल ही में प्राप्त मान्यता के रूप में मौसम वैज्ञानिक प्रदूषक के रूप में जानते हैं, जबकि वे जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण के द्वारा हमको जीवन प्रदान करता है। वायु प्रदूषण दो प्रकार का होता है, जो कि प्राकृतिक और मानव निर्मित स्रोत हैं।
वायु प्रदूषण के कई प्राकृतिक स्रोत हैं, जैसे ज्वालामुखी विस्फोट, ज्वालामुखी गैसें यानी राख, कार्बन डाइऑक्साइड, धुआँ, धूल और अन्य, रेत संकुचन, धूल, समुद्र, महासागर की लवणीयता, मिट्टी के कण, तूफान, जंगलों की आग, ब्रह्मांडीय कण, किरण, क्षुद्रग्रह सामग्री की बमबारी, धूमकेतु से स्प्रे, परागकण, कवक, बीजाणु, वायरस, बैक्टीरिया आदि। परंतु वायु प्रदूषण में सबसे ज़्यादा भागीदार मानवीय क्रियाएँ हैं। वायु प्रदूषण के कई मानव निर्मित साधन हैं, जैसे बिजली संयंत्रों यानी पावर प्लांट की चिमनियाँ, नगर निगम के कचरे की भट्टी जैसे स्थिर स्रोत, मोटर गाड़ी, हवाई जहाज़ जैसे गतिशील स्रोत, समुद्री जहाज़ों जैसे मालवाहक जहाज़ों या क्रूज जहाज़ों से संबंधित बंदरगाह, इनसे होने वाला वायु प्रदूषण, जलाऊ लकड़ी, आग लगाने के स्थान, चूल्हा, भट्टी और भस्मक, सामान्य तेल शोधन यानी ऑयल रिफाइनिंग तथा औद्योगिक गतिविधि आदि। इसके अतिरिक्त कृषि और वानिकी प्रबंधन, कंट्रोल्ड बर्न में रसायन, धूल उड़ने और नियंत्रित दहन की पद्धतियाँ भी शामिल हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि पेंट, बालों के स्प्रे यानी हेयर स्प्रे, वार्निश, एरोसोल से स्प्रे और अन्य विलायकों से निकलने वाला धुआँ भी वायु प्रदूषण में भागीदार है। लैंडफिल में जमा अपशिष्ट मीथेन गैस उत्पन्न करता है। तो हम देख सकते हैं कि वायु जिसकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता हमें ही है, उसको प्रदूषित करने वाले भी हम ही हैं। पूरी दुनिया के लोगों के सामूहिक प्रयासों के द्वारा वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। जैसे औद्योगिक क्षेत्रों की स्थापना रिहायशी इलाकों से दूर होनी चाहिए, लंबी चिमनी का प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जो कि फिल्टर और इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर के साथ होनी चाहिए। ऊर्जा के अज्वलनशील स्रोतों का उपयोग करना चाहिए। पेट्रोल में गैर नेतृत्वकारी यानी एंटी नॉक एजेंट के रूप को बढ़ावा देना चाहिए। वृक्षारोपण को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, यानी ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। और भी बहुत से सकारात्मक प्रयासों को किया जा सकता है।
थर्मल पावर प्लांट्स के बारे में आपने सुना ही होगा। ताप विद्युत संयंत्रों के धूम्र स्तंभ या स्मोक स्टैक्स से हानिकारक गैसें जैसे carbon dioxide, nitrogen oxide, sulphur oxide, chlorofluorocarbon के साथ राख यानी पर्टिकुलेट आदि गैसीय वायु प्रदूषक भी निकलते हैं। वायुमंडल में इन हानिकारक गैसों को छोड़ने से पहले प्रदूषकों को पृथक करके या निष्पादित यानी फिल्टर्ड कर बाहर निकाल देना चाहिए। कड़ीय पदार्थों को निकालने के कई तरीके हैं, जिनमें सबसे अधिक व्यापक रूप से जो तरीका अपनाया जाता है वह है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर यानी विद्युत अवक्षेपित्र, जो ताप विद्युत संयंत्र के निर्वातक यानी एग्जॉस्ट में मौजूद निन्यानवे प्रतिशत कणिकीय पदार्थों को हटा देता है। आइए देखते हैं ये किस प्रकार कार्य करता है। इसमें एक इलेक्ट्रोड तार होता है जिससे होकर हजारों वोल्ट गुजरता है, जो कोरोना उत्पन्न करता है और इससे इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। ये इलेक्ट्रॉन धूल के कणों से सट जाते हैं और इन्हें ऋण आवेश यानी नेगेटिव चार्ज प्रदान करते हैं। संचायक पट्टिकाएं नीचे की ओर आ जाती हैं और आवेशित धूल कणों को आकर्षित करती हैं। पट्टिकाओं के बीच वायु वेग यानी वेलोसिटी काफ़ी कम होनी चाहिए, जिससे कि धूल नीचे गिर जाए। मार्जक यानी स्क्रबर नामक संरचना सल्फर डाइऑक्साइड जैसी गैसों को हटा सकती है। मार्जक में यह निर्वात जल या चूना की फुहार से होकर गुजरता है। हाल ही में हमने कणिकीय पदार्थ जो बहुत ही छोटे होते हैं और अवक्षेपित्र द्वारा हटाए नहीं जा सकते के खतरों को अनुभव किया है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी के अनुसार 2.5 माइक्रोमीटर या कम व्यास के आकार पीएम 2.5 के कणिकीय पदार्थ मानव स्वास्थ्य के लिए सबसे अधिक नुकसानदेह हैं। सांस अंदर लेते समय ये सूक्ष्म कणिकीय पदार्थ फेफड़ों के भीतर चले जाते हैं और इनसे जैसे श्वसन संलक्षण उत्तेजना, शोथ और फेफड़ों की क्षति तथा अकाल मृत्यु हो सकती है। खासकर महानगरों में स्वचालित वाहन, कार, मोटरसाइकिल्स वायुमंडल प्रदूषण के प्रमुख कारण हैं। जैसे जैसे सड़कों पर वाहनों की संख्या बढ़ती है, यह समस्या अन्य शहरों में भी पहुंच रही है। स्वचालित वाहनों का रखरखाव उचित होना चाहिए। उनमें सीसा रहित पेट्रोल या डीजल का प्रयोग होने से उत्सर्जित प्रदूषकों की मात्रा कम हो सकती है।
उत्प्रेरक परिवर्तक यानी कैटालिटिक कन्वर्टर में कीमती धातु प्लेटिनम, पैलेडियम और रोडियम लगे होते हैं, जो उत्प्रेरक यानी कैटलिस्ट का कार्य करते हैं। ये परिवर्तक स्वचालित वाहनों में लगे होते हैं, जो विषैली गैसों के उत्सर्जन को कम करते हैं। जैसे ही निर्वात उत्प्रेरक परिवर्तक से होकर गुजरता है, हाइड्रोकार्बन डाइऑक्साइड और जल में बदल जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड तथा नाइट्रिक ऑक्साइड क्रमशः कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस में परिवर्तित हो जाता है। उत्प्रेरक परिवर्तक युक्त मोटर वाहनों में सीसा रहित यानी अनलेडेड पेट्रोल का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि सीसा युक्त पेट्रोल उत्प्रेरक को अक्रिय करता है। वाहनों की संख्या काफ़ी अधिक होने की वजह से दिल्ली में वायु प्रदूषण का स्तर देश में सबसे अधिक है। यहाँ पर वाहनों की संख्या गुजरात और पश्चिम बंगाल में कुल मिलाकर जितने वाहन हैं या उससे अधिक है। सन 1990 के एक आंकड़ों के अनुसार दिल्ली का स्तर विश्व में 41 सर्वाधिक प्रदूषित नगरों में चौथा है। दिल्ली में वायु प्रदूषण का मामला इतना खतरनाक हो गया कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका पीआईएल दायर की गई। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इसकी कड़ी निंदा की गई और न्यायालय ने भारत सरकार से एक निश्चित अवधि में उचित उपाय करने का आदेश दिया। साथ ही यह भी आदेश दिया कि सभी सरकारी वाहनों यानी बसों में डीजल के स्थान पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी सीएनजी का प्रयोग किया जाए। वर्ष 2002 के अंत तक दिल्ली की सभी बसों को सीएनजी में परिवर्तित किया गया। आप पूछ सकते हैं कि सीएनजी डीजल से बेहतर क्यों है? इसका उत्तर है कि वाहन में सीएनजी सबसे अच्छी तरह जलता है और बहुत ही कम मात्रा में जलने से बच जाता है, जबकि डीजल या पेट्रोल के मामले में ऐसा नहीं है। इसके अलावा यह पेट्रोल या डीजल से सस्ता है। साथ ही चोर इसकी चोरी नहीं कर सकता और पेट्रोल तथा डीजल की तरह इसे अपमिश्रित नहीं किया जा सकता, यानी कि इसमें मिलावट नहीं की जा सकती है। सीएनजी में परिवर्तित करने में मुख्य समस्या इसे वितरण स्थल यानी पंप तक ले जाने के लिए पाइपलाइन बिछाने की कठिनाई को लेकर और इसकी अबाधित सप्लाई करने की है। साथ ही साथ दिल्ली में वाहन प्रदूषण को कम करने के अन्य कई उपाय किए गए हैं, जैसे पुरानी गाड़ियों को धीरे धीरे हटा देना, सीसा रहित पेट्रोल और डीजल का प्रयोग करना, कम गंधक यानी सल्फर युक्त पेट्रोल और डीजल का प्रयोग करना, वाहनों में उत्प्रेरक परिवर्तकों का प्रयोग, वाहनों के लिए कठोर प्रदूषण स्तर लागू करना आदि। भारत सरकार ने एक नई वाहन ईंधन नीति के तहत यहाँ के शहरों में वाहन प्रदूषण को कम करने के लिए मार्गदर्शी सिद्धांत निर्धारित किया है। ईंधन के लिए अधिक कठोर मानक बनाए गए ताकि पेट्रोल और डीजल ईंधनों में धीरे धीरे गंधक और एरोमेटिक की मात्रा कम की जाए। उदाहरण के लिए यूरो थर्ड मानक के अनुसार डीजल और पेट्रोल में गंधक भी नियंत्रित कर क्रमशः 350 और 150 पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम करना चाहिए। संबंधित ईंधन में एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन 42 प्रतिशत पर सीमित करना चाहिए। मार्गदर्शी के अनुसार पेट्रोल और डीजल में गंधक को कम कर 50 ppm पर लाकर लक्ष्य को 35 प्रतिशत के स्तर पर लाना चाहिए। ईंधन के अनुरूप वाहन के इंजनों में भी सुधार करना पड़ेगा। उत्सर्जन मानक भारत स्टेज सेकंड जो यूरो सेकंड मानक के तुल्य है, अब भारत के किसी भी नगर में लागू नहीं है। दिल्ली में किए गए ये प्रयास प्रशंसनीय हैं, जिसके कारण यहाँ की वायु की गुणवत्ता में काफ़ी सुधार हुआ। एक आकलन के अनुसार सन उन्नीस सौ सत्तानवे से 2005 तक दिल्ली में कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के स्तर में काफ़ी गिरावट आई है। वायु प्रदूषण को कम करने के लिए सरकार द्वारा कई कदम उठाए जा रहे हैं, जिसमें प्रशंसनीय है नेशनल ई मोबिलिटी प्रोग्राम या राष्ट्रीय ई गतिशीलता कार्यक्रम। यह भारत का एक प्रकार का पर्यावरण कार्यक्रम है, जिसका मुख्य उद्देश्य 2030 तक चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए नीतिगत ढांचा तैयार करना, ताकि सड़कों पर 30 प्रतिशत इलेक्ट्रिक वाहन लाया जा सके। ई गतिशीलता का एक महत्वपूर्ण पहलू है ऊर्जा की समग्र उपलब्धि में दक्षता लाना। यह कार्यक्रम भारत के पेट्रोल और डीजल वाहनों पर निर्भरता को कम करेगा और इस तरह प्रदूषण को भी कम करने में मदद करेगा। वायु प्रदूषण या एयर पॉल्यूशन को कम करने के लिए अब ऑटोमोबाइल कंपनियाँ बी एस सिक्स यानी भारत स्टेज सिक्स वाहनों का निर्माण कर रही है। इन वाहनों में धुएँ को कम करने के लिए पेट्रोल डीजल भी बी एस सिक्स डलेगा। तो अब हम इसके साथ इस सत्र को यहीं विराम देंगे और शेष पर अगले सत्र में विचार करेंगे।
आइए जो हमने आज सीखा उसे एक बार दोहराते हैं। प्रदूषण वायु, भूमि, जल या मृदा के भौतिक, रासायनिक या जैविक अभिलक्षणों में अवांछनीय परिवर्तन है। प्रदूषण फैलाने वाले कारक प्रदूषक कहलाते हैं। ये दो श्रेणी में बांटे जाते हैं, जैव विघटनात्मक या जैव निम्नीकरण प्रदूषक, अजैव विघटनात्मक या अजैव निम्नीकरणशील प्रदूषक। जब शुद्ध वायु की गुणवत्ता में कमी आती है तो वायु प्रदूषित कहलाती है। वायु के स्रोत प्राकृतिक तथा मानव निर्मित दोनों होते हैं। मानवीय क्रियाओं पर नियंत्रण कर वायु प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। वायु प्रदूषण को कम करने के लिए भारत सरकार द्वारा कई कदम उठाए जा रहे हैं। अब बारी है कुछ प्रश्नों की। मुझे आशा है कि आप इन पर ज़रूर विचार करेंगे। पहला प्रश्न, भारत स्टेज सिक्स क्या है तथा इसका वायु प्रदूषण पर क्या प्रभाव रहेगा? दूसरा प्रश्न, वृक्षारोपण वायु प्रदूषण को कम करने में किस प्रकार से उपयोगी है? तीसरा प्रश्न, दिल्ली में वाहनों से होने वाले वायु प्रदूषण को कम करने के लिए क्या प्रयास किए गए? क्या दिल्ली में वायु की गुणवत्ता में सुधार हुआ? अब मैं इस सत्र को यहीं विराम देना चाहूँगी। मिलते हैं अगले सत्र में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।